कि नवस्कार दोस्तों मैं हूँ सुशील कुमार स्वागत है आप सभी लोग का मेड़ किचन में दोस्तों आप लोगों में भंडारे की सबजी तो जरूर खाई होगी खाने में कितिस वादरिस लगती है तो वही रेसिपी में लेका हैं आप लोगों के लिए चलिए आए बना जाना शुरू करते हैं तो आप तेज पत्ता ले लिए हमने दो तीन और दाल चीन ले लिए एक और सोकिलान में दो आलू पाउइल कली हमने अधा किलों मत्रा सो ग्राम और यहारी में काड़ लिए अधरा कोदर तर अपीस लिए और यह दो मोटे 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 टमाटर काट काला नमक हल्दी जीरा पाउडर धनिया नमक लाल मेच पाउडर अपने सबजी बनाने के लिए हम नहीं कड़ाई ले लिए इसमें दो चमच करी पाउडर डाल दिया हमने अधर जीरा डाल देंगे हम आदा चमच तेज पतर डाल देंगे सुखी लाल मेच दाल चीनी अपर खड़े मसाले को हमेशा पकाना जरूर तब ही उसका अच्छा फ्लेवर आता है बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको ऐसी चटटने देंगे जिए वह भी थोड़ा चला रही है इसको अब हमने जो अद्रक का पेस्ट बनाया था इसको डाल दाएंगे है आधा चमच करीब हरी मिर्च डाल दाएंगे अब इसमें हम लंबी लंबी बीच में से चीट ली थी हमने दो हरी मिर्चे को अब जो हमने मोटे मोटे टमाटर काटके रखे थे वो डाल दाएंगे दो कान नमक डाल दाएंगे टमाटर करने के लिए थोड़ा से करी बाद है चमच से भी कम अब एक मिनट तक इसको पका लेंगे थोड़ा टमाटर हमारे कर दाएंगे तो दोस्तों देखिए हमारे कर गए है अब इसमें हम मसारे डाल लेंगे दनिया पाउर डाल लेंगे आधा चमच हल्दे डाल लेंगे आधा चमच से भी कम लाल मिर्च पाउडर आधा चमच जीरा पाउडर आधा चमच उसको मिक्स कर लेंगे हम अब थोड़ा सा पान ये डाल दाएंगे हम अपने मसालों को पका लेंगे हम दो से तीन मिनिट तक तक हमारे मसाल अच्छे से बग जाए माटर डाल लेंगे हम इसमें हरी हमने कच्छी चील के रखी है अब तो पाने डाल गया माटर को पका लेंगे हम हम अब करीब हम इसमें एक गिलास पाने डालेंगे झाया देखिए दोस्तों हमारी मटर भी पक चुकी है अब इसमें हम काला नमग एड़ कर देंगे हम चूर पाउडर एड़ कर देंगे चाट मसाला एड़ कर देंगे आधे चमस्त से भी तीमों कम कम डालें इसको चला लेंगे कर दो कि कि अमुद्य मुद्य मैं युझा अ जाव पक चुके हैं ऑल डालो डाल देंगे इसमें इसको उबाल आने तक हमें एक उबाल आने तक पगाएंगे तो लीजे दोस्तों त्यार है हमारी पालू की सब्जी और इसमें कसूरी मेति डाल दें करीव एक चमच नमक स्वादनुसा डाल देंगे थोड़ा पहले भी डाला सामने याद दखना और हर इमेज डाल देंगे और लास्ट में गरम मसाला आधा चमच दोस्तों तयार होगा हमारी आलू की सब्जी आईए अब हम पूरे के लिए आटा गून लेते हैं कि अधा अधा ने गिया है अधी कि अधिक टोरी में नमक डाल दांगे स्वाद मसाल और अजमार डाल दोंगे आदो चमबच करके उसको ऐसी हाथ से मिक्स कर लेंगे उसको अब थोड़ा ओएल डाल देंगे पानी डालके हम आटे को पूल लेगे लेगेज़ा देंगे पर देंगे। पूरी बेलनी है इसी तरह से पूरी बनाते लखेंगे एक प्रेट में दोस्तों एक कड़ाई लेली हमने तेल गरम कर लिया है यह हमने हरी मेरिच टाल दिये फ्राई मेरिचे आलू पूरी के साथ बहुत ही अच्छी लगती है खाने में कर दोस्तों प्रेजिब और लगती है हरे मिर्ची को बस इतना ही पगाना इसको ज्यादा नहीं पगाना देखिए पूरी हरी हरी दिख रही है ना बस इसी तरह आईए पूरी तर लेते हैं दो आईए पगान पन आए einfach जहां टतना ही पूरी हैं झाल झाल झाल